हलो फ्रेंड्स नमस्कार फ्रेंड्स आज मैं आपको एक सूट का रिविव दे रही हूँ ये मीना बजार से मैंने सूट मंगवाया है जो कि मैं कभी करती नहीं हूं लेकिन मैंने पहली बार मंगवाया है तो सोचा चलें आपको भी दिखा लूँ झमीना बजार में साल में एक बार सेल लगती है सूटों पर 50% मैं तब ही अपने पहनने के सूट खरीद लेती हूं क्योंकि सल्वार सूट मैं ज़्याना पहनती हूं तो जह 50% सेल होती है ना तो शौप पर जाकर ही मैं पसंद के अपने ले आती हूं साल बर के ही लेकिन ये सूट बहुत अच्छा लग रहा था मुझे तो सोचा चले मंगवा के देखती हूँ क्योंकि मुझे यकीनी होता कि जो कलर दिखाई दिते हैं वो जब सूट आते हैं कपड़े आते हैं तो वो नहीं होते इतने अच्छे कैमरी आजकर चले हुए हैं तो फोटो में कुछ होता है और जब घर आता है तो कुछ होता है और कभी साइस की प्रॉबलम और कभी कुछ कभी कुछ तो अनलाइन शोपिंग मैं तो बिल्कुल भी पसंद नहीं करती तो मैंने पहली बार ही मंगवाया है तो चलें आपको भी मैं दिखाती हूँ तो ये है पिंग कलर का सूट है सलवार सूट है और ये मीना बज़ार से मैंने मंगवाया है जैसा कि मैंने बताया तो देखिए कलर तो वही है कुछ ज़्यादा फरक नहीं है बस 19-20 ही फरक है तो सबसे पहले देख लेते हैं इसका प्राइस ये है 350 रुपी का और ये सेल में नहीं था फ्रेश पीस था तो बस अच्छा लगा था तो मैंने मंगवा लिया तो ये है इसका दुपटा क्रीम कलर का दुप कंट्रास्ट है इसके कलर से और इस पे जो पोटलिया लगे हुई है बस ये जो शर्ट का सुट का जो कपड़ा है उससे मैचिंग है उसी कपड़े की जो पोटलियां है ये बनी हुई है बस चुनी है वरना कंट्रास्ट कलर है चुनी का एकदम और ये पोटलिया अच्छी लग रही हैं वैसे आप बताएं आपको कैसी लगी और इतना सॉफ्ट प्यॉर शिफोन का फैबरिक है चुनी का और शिफोन के चुनिया ही मुझे पसंद आती हैं और चुनी बहुत सुन्दर है इसकी आप देख रहे हैं जैसे और बीच में इसमें सिल्वर कलर का गोटा लगा हुआ है और ये है शलवार के लिए ये भी प्यॉर कोटन है और बहुत ही सॉफ्ट और अच्छा कोटन है और मीना बजार के सूटों के यही खासियत होती है उनका फैबरिक बहुत अच्छा होता है बहुत सॉफ्ट होता है और बहुत अच्छा या प्लाजू बनवाई जो भी आपको बनवाना है ये क्योंकि तीन पूने तीन मीटर के आसपास होता है ये कपड़ा भी इसका और ये है शर्ट पीस इसमें गले पे कुछ अलग से इंब्राट्री वगरा कुछ अलग से काम नहीं है ये जो आप देख रहे हैं ये जो बने और ये बहुत फिनिशिंग है इसके काम में सबसे बड़ी बात और मैं ये बात तो फिर से कहूंगी कि मीना बजार के सुट हो पे जो काम होता है उसमें बहुत फिनिशिंग होती है तो ये था आज का मेरा डिव्यू सुट को लेकर आप भी बताएं आपको कैसा लगा और य कर दो कर दो कर दो कर दो